सब्सक्रिया नूर्जा की सक्क्रिया नूर्जा क्या होती है अब इस तरह से समजिए हम जानते हैं कि अभिकारत मिलकर ये अभिकारण जो रहते हैं वो मिलकर के हमें उतपात प्रदान करते हां अब इसे ध्यान से समझिए जो अभिकारत हैं उसके अनों का आपस में तकराव होता है जिससे उर्जामुक्त utta होती है जो आपके अविकारक होते हैं उनका आपस में अविकारक के अणों का आपस में टकरा होता है जिससे उर्जा मुक्त होती है ये उर्जा इस अविकरिया को पूरा करके उत्पाद बनाने के लिए काफी होती है या इसके बिना अगर ये अभिकारक जो हैं अभिकारकों के अणू आपस में टकरा करके यो उर्जा बनाते हैं अगर ये उर्जा ना बने तो उत्पाद नहीं बन पाएंगी या आप इसे अपनी में तरीके से समझे जब अविकारत मिलते हैं तो वो उत्पाल गनाते हैं तो अविकारत के अणू आपस में टकराते हैं अविकारत के अणू आपस में टकराते हैं तो उससे उर्जा उत्त होती है तो ये उर्जा क्या करती है ये उर्जा इस अभिक्रिया को पूरा कराने में मदद करती है यही वो उर्जा होती है जिसके करण ये अभिक्रिया पूरी होती है इसको कहते हैं सबक्रियन उर्जा तो अभिकार करणों के संगट या टकराव से प्राप्त उर्जा की भेह मात्रा जो अभिकार्या करनों है वो आपस में टकराई है और उनका संगट जो हुआ है उससे प्राप्त उर्जा की वह मात्रा जो अभिक्रिया को संपत कराने के लिए काफी रहती है जो अभिक्रिया को पूरी कराने के लिए काफी रहती है सक्रियन उर्जा कहलाती है तो हम जानते है कि अविकारक उत्पाद बनाते हैं तो अविकारक के संगटे या तकराव से प्राप्त हुई उर्जा की वो मात्रा जो अविकरिया को पूर्ण कराने के लिए काफी होती है आपकी सक्रियन उर्जा कहलाती है इससे हमें उत्पाद प्राप्त होती है तो सक्क्रियन उड़ जा बरावर होती है देली उड़ जा माइलस अविकारणों की ओसत इस सथे उड़ जाके अब बार करेंगे आरीनियस समीकरण तो आरीनियस ने क्या किया देखिए आरीनियस हमारी बैग्यानिक थे जिन्होंने अविकरिया के बेग पर ताप के प्रभाव यानि कि अगर कोई अविकरिया हो रही है तो उसके बेग पर उन्होंने बताया कि ताप का क्या प्रभाव रहता है टेंपरेचर का किसी वी रियक्शन के आपके बेग पर क्या प्रभाव पड़ता है इसको बताने के लिए उन्होंने एक समीकरण दिया था जैसे हम R.E. ने इसका समीकरण कहते हैं तो R.E. ने इस नामें नहीं बैट्ग्यानिक थे जिन्होंने अविक्रिया के बेग परताप के प्रवाब को बताने के लिए एक समीकरण दिया था जिसे हम R, E, N, S का समी करण कहते हैं जो कि कुछ इस तरह से है आपका K बराबर A, E ही पावर माइनस E नीचे अलफा अपॉन R, T जहांपर K जो है वो है हमारा बेगस्थांक K है बेगस्थांक A है हमारा अबरती गुणांक E तो आप जानते हैं और E की पावर अलफा जो है E अपके सब हिक्स में जो अलफा है E अलफा जो है यह हमारा बेगस्थांक और T है हमारा परमता तो यह था सक्रियन उड़जा और R ये ने समी